हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ds online tricky GK में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं महाजनपद काल, छठी शताब्दी ईसा पूर्व से। पर जो महाजनपद काल भारत में सोलह जन महाजनपद काल थे, उनके बारे में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं उन पर चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो यूट्यूब चैनल को subscribe कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, सुरसेन जनपद की राजधानी थी। सुरसेन जनपद की राजधानी थी मथुरा, वृंदावन, इंद्रप्रस्थ, कुरुक्षेत्र। तो इसका हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा मथुरा। सुरसेन की राजधानी क्या थी? मथुरा। तो इसका ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है, अगला जो क्वेश्चन है वो है, निम्नलिखित में से किस स्रोत में प्राचीन भारत के सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो निम्नलिखित में से किस स्रोत में प्राचीन भारत के जो सोलह महाजनपद है उनका उल्लेख मिलता है? तो इसमें हमें मिलता है अंगुत्तर निकाय में, दिव्यावदान में, ऋग्वेद में और सुत्त पिटक में। तो जो सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है वो बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में हमें सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक राइट हो जाएगा, अंगुत्तर निकाय। अगला जो क्वेश्चन वो है, मत्स्य जनपद की राजधानी थी। मत्स्य जनपद की राजधानी कहाँ पर थी? जो वर्तमान में राजस्थान में जयपुर का विराट नगर यानी कि विराट नगर थी। तो मत्स्य जनपद की राजधानी क्या थी? विराट नगर। राजस्थान में एकमात्र जनपद था, महाजनपद था मत्स्य जनपद। अगला जो क्वेश्चन है वो है, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किसका शासन था? तो सिकंदर ने जब आक्रमण किया तो सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित में राजवंशों में किसका शासन था? नंद वंश का, मौर्य का, शुंग का और कण्व का। तो इसका हमारा जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा नंद वंश का शासन था। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बनाया? तो किस शासक ने अवंती को जीता और उसे अपने राज्य मगध में मिला लिया था? अजातशत्रु ने, बिंबिसार ने, शिशुनाग ने और महापद्मनंद ने। महापद्मनंद ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर वो हो जाएगा शिशुनाग। शिशुनाग ने बनाया था, जो नाग वंश का था।
अगला जो क्वेश्चन है वो है, नंद राज्य का संस्थापक कौन था? यानी कि नंद राज्य का संस्थापक है वो कौन था? कालाशोक, महापद्मनंद, उपनिषद और उग्रसेन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर वो हो जाएगा महापद्मनंद था। कौन था? नंद जो राज्य इसका संस्थापक था महापद्मनंद। तो इसका ऑप्शन नंबर एक राइट, दो राइट हो जाएगा महापद्मनंद। अगला जो क्वेश्चन है वो है, अगला क्वेश्चन है, मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? यानी मगध का राजा था बिंबिसार और उसने जो अपना राजवैद्य था जीवक, तो जीवक को किस राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? कौशल, अंग, अवंती और वैशाली। तो इसका जो राइट आंसर वो हो जाएगा अवंती के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था, तो इसका ऑप्शन नंबर तीन राइट हो जाएगा अवंती। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है, निम्न राजाओं पर विचार कीजिए। तो अजातशत्रु, बिंदुसार, प्रसेनजीत, इनमें से कौन सा बुद्ध के समकालीन थे? तो हमारे पास तीन राजाओं के नाम दिया हुआ है, अजातशत्रु, बिंदुसार और प्रसेनजीत। इनमें से कौन सा है वो बुद्ध के समकालीन था? तो ऑप्शन नंबर दिया हुआ है केवल एक, दो और तीन, एक और तीन, एक, दो और तीन। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक और तीन, यानी कि अजात शत्रु और प्रसेनजीत, अजात शत्रु और प्रसेनजीत थे, तो इसका ऑप्शन नंबर तीन राइट हो जाएगा। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है, नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? तो नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? कई बार exam में पूछा हुआ question, important, very very important question. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा घनानंद। नंद वंश का अंतिम राजा कौन था? घनानंद था। कई बार exam में पूछा हुआ क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो यूट्यूब चैनल को subscribe कर लीजिएगा और साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। और दोस्तों वीडियो के अंत में आप ये भी बताइएगा कि इस वीडियो के 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। पिछली भर्ती रीट यानी 2017 रीट में इस टॉपिक से संबंधित दो क्वेश्चन आए हुए हैं।
तो हमारा अगला जो क्वेश्चन वो है, मगध के राजा अजातशत्रु का किस गणराज्य के साथ युद्ध हुआ था? मगध का राजा अजातशत्रु किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा या युद्ध किया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वज्जी या वैशाली। तो इसका ऑप्शन नंबर एक राइट हो जाएगा, वज्जी या वैशाली के साथ में मगध के राजा अजातशत्रु का युद्ध हुआ। अगला क्वेश्चन क्या है? अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्न, अच्छा सॉरी दोस्तों की इसमें ये आठ नंबर का क्वेश्चन है वापस से रिपीट हो गया है। तो अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात कर लेते हैं। प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? जो मगध साम्राज्य का उत्कर्ष है वो कौन सी सदी में हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इसका उत्कर्ष हुआ। तो इसका ऑप्शन नंबर दो राइट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है, प्राचीन भारत में चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? तो चंपा किसकी राजधानी थी? काशी, अंग, मगध और वज्जी। तो इसका हो जाएगा अंग। अंग की राजधानी क्या थी? चंपा। तो इसका ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट हो जाएगा, अंग। अगला क्वेश्चन है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता है? महापद्मनंद को, अजातशत्रु को, घनानंद को और कालाशोक को। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अजातशत्रु को क्या कहा जाता है? कुणिक। तो ऑप्शन नंबर दो इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि महाभारत के अनुसार उत्तरी पांचाल की राजधानी स्थित थी। तो जो उत्तरी पांचाल की राजधानी क्या थी? महाभारत के अनुसार मथुरा में, हस्तिनापुर में, अहिछत्रपुर में और इंद्रप्रस्थ में। तो इसकी जो राजधानी हो जाएगी वो हो जाएगी अहिछत्रपुर। उत्तरी पांचाल की अहिछत्रपुर और काम्पिल्य दक्षिण पांचाल की राजधानी हो जाएगी। अगला जो क्वेश्चन है वो है, मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? तो मगध का कौन सा राजा है वो सिकंदर महान के समकालीन था? घनानंद, बृहद्रथ, बिंबिसार, अजातशत्रु। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? घनानंद हो जाएगा। घनानंद मगध के राजा सिकंदर महान के समकालीन था। काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? एक तो हो रहा है काशी और एक है लिच्छवी का विलय किसने किया? मगध साम्राज्य में किसने किया? अजातशत्रु ने, घनानंद ने, बिंबिसार ने और जरासंध ने। तो इसका हमारा जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा अजातशत्रु ने। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट हो जाएगा अजातशत्रु।
विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो विश्व का जो पहला गणतंत्र वैशाली किसके द्वारा स्थापित किया गया? नंद वंश के द्वारा, गुप्त वंश के द्वारा, लिच्छवी और मौर्य के द्वारा। तो इसका क्या हो जाएगा? हमारा राइट आंसर हो जाएगा लिच्छवी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम क्या था? उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम क्या था? वत्स, वज्जी, सुरसेन और अवंती। तो उत्तरी बिहार का था वज्जी, तो इसका ऑप्शन नंबर दो राइट हो जाएगा, वज्जी। अगला क्वेश्चन है, किस मगध शासक ने गंगा नदी के तट पर पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की थी? किस मगध शासक ने गंगा नदी के तट पर पाटलिपुत्र की स्थापना की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने, उदयन ने, अजातशत्रु ने और बिंदुसार ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा हो जाएगा उदयन ने। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की? उदयन ने। अगला क्वेश्चन है, तक्षशिला के प्रसिद्ध स्थल होने का क्या कारण था? तक्षशिला का जो प्रसिद्ध स्थल होने की क्या कारण था? प्राचीन वैदिक कला, मौर्यकालीन कला, गांधार कला, गुप्त कला। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा गांधार कला। दोस्तों वीडियो के अंत में आप जरूर बताइएगा कि बीस क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जिससे आपको अपनी वास्तविक स्थिति का पता चल जाएगा। और यदि वीडियो को अपने आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।